A very good morning to everyone, you are most welcome at the Major Kalshi Classes. मैं अभिषेक द्विवेदी आप सबका Major Kalshi परिवार में हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं आपका दिन आज का बेहतर होगा। चलिए आइए Current Affairs की क्लासेस लेकर के आया हूं मैं आपके लिए। और जिस तरीके से आप ऑफलाइन ऑनलाइन मोड में पढ़ रहे हैं, कंटिन्यूसली देख रहे होंगे, बैक टू बैक आपके लिए क्लासेस Current Affairs की लाई जाती हैं ईच एंड एवरी संडे को। तो उसी केसेस में आपके लिए कुछ लेटेस्ट अपडेट्स लेकर के आया हूं जो विद इन अ वीक अगर हम बात करते हैं तो वो सारा Current Affairs मैंने इसमें इंक्लूड किया है। वन बाय वन करके सारी चीज़ों को हम यहाँ पे देखेंगे। लेटेस्ट अपडेट की अगर हम बात करते हैं तो आप देख पा रहे होंगे आपके सामने एक इमेज बनी हुई है, बाइलिंगुअल में मैंने दिया है आपका, आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है। लिंक में जा करके आप देखेंगे अपलोड हो जाएगा तो आपको ये मिल जाएगा लिंक भी, आप इसका प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। तो लेटेस्ट अपडेट की अगर मैं बात करता हूं तो फर्स्ट केस ऑफ फ्लोरोना, यहां पे अगर आप देख पा रहे हैं नया वर्जन आपको एक मिलेगा और इंग्लिश में भी है ये लैंग्वेज में
क्या आपने भी देखा है भारतीय सेना में जाने का सपना? Major Kalshi Classes करेगा आपके ऐसे हर सपने को साकार। जुड़िए हमारे Offline Classroom प्रोग्राम के साथ, जहां आपको मिलेगा एक्सपर्ट फैकल्टी टीम का guidance, best defence oriented books, बेहतरीन physical training, doubt counter facilities, special current affair की क्लासेस और मंथली यूनिट टेस्ट। आज ही लीजिए डायरेक्ट एडमिशन और पाएं 2000 का कैशबैक। अधिक जानकारी के लिए हमें कॉल करें 9696330033 पर और विजिट करें www.majorkalshiclasses.com पर। जय हिंद।
और हिंदी, बोथ द लैंग्वेजेस, जिसको भी आप प्रेफर करेंगे वो उसमें मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं ये पाया कहां पे गया, ये केस कहां पे निकल करके आता है, आता है इजराइल में। कहां पे निकल करके आता है भाई ये केस? फाइंड आउट किया जाता है इजराइल में। इजराइल में इन्फ्लुएंजा और कोरोना वायरस का एक दुर्लभ मिश्रण मिला है, ठीक है। और अब तक का यह पहला मामला है कि जो कंबाइंड इफेक्ट से मिला हो हमें, आ, उसको बोलेंगे क्या? फ्लोरोना। क्या बोलेंगे? फ्लोरोना कहा जा रहा है। और इजराइल की जब बात चलती है तो इजराइल की संसद का क्या नाम है? नेसेट। और इजराइल की जो लैंग्वेज है वो क्या है? हिब्रू। अगर हम बात करते हैं यहां पे तो हमें क्या निकल करके आता है करंट में यहां के प्राइम मिनिस्टर कौन है? नेफ्ताली बेनेट। कौन है बेटा? नेफ्ताली बेनेट। क्लियर हो गई बातें। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि हमें नोट भी करना पड़ेगा। Naftali Bennett prime minister of Israel. इसके पहले बेंजामिन नेतन्याहू थे। अब आगे अगर हम फर्दर बात करते हैं तो ये अपडेट्स मिली है और सीडीएस पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, डिफेंस पॉइंट ऑफ व्यू से किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि फर्स्टली वेयर वी फाउंड, कहां पे ये पहला मिला, तो इजराइल। और इजराइल के बारे में आप सब जानते हैं कि यहां संसद के बारे में पूछा जा सकता है। और हमारे जो रिलेशंस रहे हैं, फॉरेन पॉलिसीज रही हैं इजराइल के साथ, वो भी बहुत बेहतर रही हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और किस वजह से, वो कारण मैंने आपको बता दिया। ये पाया किस में गया, फ्लोरोना किस में पाया गया, यंग प्रेग्नेंट वुमन में पाया गया, गर्भवती महिला में पाया गया। अगर हम इस बात की आगे व्याख्या करना चाहें तो देख सकते हैं स्थानीय रिपोर्टों के मुताबिक मरीज एक युवा गर्भवती महिला है और इन्फ्लुएंजा और कोरोना वायरस दोनों वायरस दोनों वायरस बीमारी है जो सांस लेने में कठिनाई का कारण बनती है। और आप जानते हैं कि ये दोनों बीमारियां ऐसी हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके ब्रीथिंग से लेकर रिलेटेड है। आगे अगर फर्दर मैं बात करता हूं तो जो इजरायली स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक, इजरायली स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक इस बात का अध्ययन किया जा रहा है कि क्या दो संक्रमण बीमारियों का मिश्रण किसी अधिक बीमारी, गंभीर बीमारी का कारण बन सकता है। बिल्कुल बन सकता है। रीजन why, because भाई दोनों ब्रीथिंग से रिलेटेड है, अब डिफिकल्टीज लेवल बढ़ सकता है। क्लियर हो गई बातें। तो एक नया मामला है अपने आप में और इजराइल से, तो ये प्रश्न एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके इंपॉर्टेंट है। और फिर अगले फर्दर अगर मूवमेंट की बात करता हूं आगे की, तो लेटेस्ट अपडेट में एक चीज और आती है, clouded leopards found in the high altitude area of Nagaland. Nagaland कहां पे? अपनी कंट्री की, इंडिया की मैं बात करता हूं। नागालैंड की कैपिटल क्या है, यहां की ट्राइब्स क्या है, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। और गारो, खासी, जयंतिया ये हिल्स भी हैं यहाँ की इंपॉर्टेंट है। तो इस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब सारी चीजें आपकी इंपॉर्टेंट है। ये आपके सामने स्क्रीन पे इमेज है। और अगर अगर फर्दर जाते हैं तो आप देख पा रहे होंगे कि bilingual clouded leopards found in the high altitude area of Nagaland. Recently researchers have found clouded leopard in the Nagaland. और यहां पे जो बेसिक बात निकल करके आती है कि इसको वल्नरेबल में रखा गया है आईयूसीएन की लिस्ट में। तो यहां पे देख पा रहे होंगे the findings have been published in the winter 2021 issue of a cat news IUCN SSC cat specialist group biannual newsletter में पाया गया इसको, और यहां पे प्रकाशित हुई है। और यहां पे अगर हिंदी लैंग्वेज में आप देखना चाहेंगे तो हिंदी लैंग्वेज में भी आपको सेम वही चीज मिलेगी। हाल ही में शोधकर्ताओं ने नागालैंड की ऊंची पहाड़ियों की चोटी पर क्लाउडेड लेपर्ड्स तेंदुए की मौजूदगी दर्ज की है। शोध निष्कर्षों को cat news IUCN SSC cat specialist group का द्विवार्षिक न्यूज़ लेटर जिसके अंतर्गत इसको पब्लिश किया गया है, शीतकालीन 2021 अंक में प्रकाशित किया गया है। ये लेपर्ड नागालैंड के एक समुदाय स्वामित्व वाले जंगल में 3700 मीटर की ऊंचाई पर देखे गए हैं। हाइट मतलब हाईली एल्टीट्यूड की मैं बात कर रहा हूं तो 3700 metre is much more for the area of Nagaland. तो इस ऊंचाई पर ये देखे गए। यह ऊंचाई उच्चतम रिपोर्ट की गई है ऊंचाइयों में से एक है जहां पर विश्व में आज तक के किसी जानवर को देखा गया। खास बात क्या है कि हाईली एल्टीट्यूड पे जो देखी गई अगर बात करें तो उस जानवरों में की अगर बात करी जाए तो स्नो लियोपार्ड। क्लियर है। इन शोधकर्ताओं का नेतृत्व दिल्ली स्थित गैर लाभकारी वन्यजीव संरक्षण सोसाइटी ऑफ इंडिया WPSI ने किया है। क्लाउडेड लेपर्ड के बारे में इसका वैज्ञानिक नाम नियोफेलिस नेबुलोसा है। यह काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, यहां पे पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। नियोफेलिस नेबुलोसा इसका साइंटिफिक नेम है किसका? क्लाउडेड लेपर्ड का। ठीक है, यह एक मध्यम आकार का फेलिड बिल्ली परिवार का है, स्तन है, यानी कि आप समझ सकते हैं कि अगर हम बात करते हैं तो कैट फैमिली से यह बिलोंग करता है। क्लियर हो गई बातें यहां तक। आगे की मूव ऑन करते हैं बातें। यह बड़ी जंगली बिल्लियों में से सबसे छोटी है। इसे संकटग्रस्त प्रजातियों की आईयूसीएन रेड लिस्ट में वल्नरेबल के रूप में वर्गीकृत किया गया है। मतलब आप कह सकते हैं कि दुर्लभ जीवों में एक, ठीक है, दुर्लभ प्रजातियों में एक। हालांकि इसके अलावा भी उच्च क्षेत्रों में तेंदुओं की उपस्थिति की पिछली रिपोर्ट्स हैं, जिसमें सिक्किम सैंतीस सौ बीस, सैंतीस सौ बीस मीटर, भूटान छत्तीस सौ मीटर और नेपाल में इकतीस सौ चालीस मीटर जैसे राज्य स्तरीय क्षेत्रों के एरिया शामिल है। क्लियर हो गई बातें। अब आइए आगे की फर्दर मूव, आगे की ओर अगर हम मूव ऑन करते हैं तो आगे जो लेटेस्ट अपडेट हमारे पास निकल करके आती है वो इंडिया स्किल 2021 से रिलेटेड है और उसके कंपटीशन से रिलेटेड है। क्या रिजल्ट्स रहे इसके, इस रिजल्ट्स को भी हम फाइंड आउट करते हैं। इंडिया स्किल 2021 के कंपटीशन की अगर आप बात करते हो तो national competition of India skill 2021 commence today in New Delhi. It means अगर हम बात करते हैं तो जो आपका इंडिया स्किल मतलब अगर बात करें तो स्किल का मतलब है कि आप समझ सकते हैं कि इंडिया ने, आप जानते हैं कि फाइव ईयर प्लान लिया था रसिया से, और एक चीज हमने और अडॉप्ट करी थी, स्किल प्रोग्राम्स जो वर्तमान समय में इंडिया के द्वारा चलाए जा रहे हैं कि अगर हर आदमी शिक्षा के क्षेत्र में नहीं जाना चाहता तो वह उद्यमी हो सकता है, लघु उद्यमी हो सकता है, उसके अंदर कोई ना कोई ऐसे इन्वेषण की भावना हो सकती है, डिस्कवरीज की भावना हो सकती है जो नए क्रियाकलापों को जन्म दे, तो उसको ये क्या करता है, प्रमोट करता है इंडिया स्किल्स। अब it organised by the National Skill Development Corporation NSDC. तो इसका हेडक्वार्टर भी आप कह सकते हैं कि कहां पे है, न्यू दिल्ली में है। चल, तो यहां पे एक बात आपसे पूछी जा सकती है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ओरिएंटेड से कि where is the headquarter of NSDC, तो नई दिल्ली आप बताएं। दूसरा, अगर ये तो इंग्लिश वाला वर्जन हो गया, इंग्लिश वाले वर्जन में आप देख सकते हैं यहाँ पे सारी चीजें मैंने क्या किए हैं, डिस्क्राइब करी हैं। अगर फर्दर मूव ऑन करा जाए तो यही सेम आपको हिंदी में भी मिलेगा। आ, नई दिल्ली में भारत की सबसे बड़ी कौशल प्रतियोगिता इंडिया स्किल्स 2021 की शुरुआत हो गई है। इस प्रतियोगिता का आयोजन राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एनएसडीसी के द्वारा किया जा रहा है और इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, ध्यान से सुनिएगा। विभिन्न राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिभागी 50 से अधिक कौशल प्रतियोगिताओं जैसे कार पेंटिंग, कन्फेक्शनरी, वेल्डिंग इत्यादि में प्रतिस्पर्धा करेंगे। और इस वर्ष इन प्रतियोगिताओं का आयोजन 7 से 9 जनवरी के बीच अलग-अलग स्थानों पर होगा। कहां से, कब से स्टार्ट हुआ? सेवेंथ टू नाइन्थ ऑफ जैन के बीच में किया जाएगा। इस प्रतियोगिता के विजेता अक्टूबर 2022 में होने वाली वर्ल्ड स्किल इंटरनेशनल प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। मतलब आप समझिए, इंडिया स्किल में अगर आप पार्टिसिपेट कर पा रहे हैं और यहां से आप अगर सर्टिफाइड हो पा रहे हैं तो यानी कि you will be the, uh, again participate in the 2022, 2022 में आप वर्ल्ड स्किल्स में रिप्रेजेंट कर पाएंगे इंडिया की तरफ से। इसका ये मेजर रोल है। आगे अगर आपको बता दें तो यहां पे क्या बात निकल करके आती है, वर्ल्ड स्किल्स इंटरनेशनल प्रतियोगिता का आयोजन शंघाई चीन में किया जाएगा। मतलब 2022 में जो वर्ल्ड स्किल्स इंटरनेशनल प्रतियोगिता का ऑर्गेनाइजेशन किया जाएगा वह कहां पे किया जाएगा? संघाई के चीन में। अब चीन की बात चली है तो चीन की कैपिटल क्या है आपको पता होनी चाहिए, चीन की संसद का क्या नाम है, पार्लियामेंट का नाम क्या है वो भी पता होना चाहिए। और बेसिकली <clears throat> चाइना ने अभी लेटेस्ट में कौन-कौन से सैटेलाइट्स को लॉन्च किए हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। What is the currency of a China ये भी पता होना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। इस प्रतियोगिता की मुख्य विशेषताएं क्या हैं अगर हम बात करेंगे तो विकलांग व्यक्तियों द्वारा कौशल प्रदर्शन, जो एक गवर्नमेंट चाहती है, इंप्रूवमेंट चाहती है, अगर कहा जाए तो जो समावेशी शिक्षा आप सुने होंगे, समावेशी शिक्षा का मतलब होता है कि हर व्यक्ति विशेष की अगर बात करता हूं तो चाहे वो अपाहिज हो किसी तरीके से हो, उसको ऐसा क्लासरूम में प्रोग्राम में फील ना होने पाए कि मैं इस बीमारी से ग्रसित हूं, इस वजह से शिक्षा नहीं ले पाया। तो उसी तरीके से ये कह सकते हैं आप कि यहां पे भी सरकार का प्रयोजन है कि किसी को ऐसा ना लगे कि मैं विकलांग हूं इस वजह से प्रदर्शन नहीं कर पा रहा हूं। प्रदर्शन कौशल योग, जूता बनाना और परिधान बनाने पर डिपेंड होगा। नई पीढ़ी के कौशल robot system integration, additive manufacturing, उद्योगों 4.0 औद्योगिक डिजाइनिंग प्रौद्योगिकी पर आधारित होगा। इंडिया स्किल को समर्थन देने वाले उद्योग, बुनियादी ढांचा विशेषज्ञ आदि जो है बुनियादी ढांचे के रूप में, इसको मैंने कहा ना कि हर आदमी जरूरी नहीं है कि शिक्षा के क्षेत्र में अभूतपूर्व योगदान दे। देश में कई तरीके से आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, by agriculture, by innovations, new innovations and technologies के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। भारत कौशल प्रतियोगिता प्रत्येक दो वर्ष में राज्य सरकारें और उद्योगों के सहयोग से आयोजित की जाती हैं, प्रत्येक दो वर्ष में, यानी कि कितने वर्ष के बाद ये रिपीट होंगी, each and every two years after. यह प्रतियोगिता युवाओं के राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने प्रतिभा प्रदर्शन का एक मंच प्रदान करता है, यानी कि इंडिया में अगर स्किल्स में आप प्रोग्राम में बेहतर परफॉर्म कर पाते हैं तो वर्ल्ड लेवल पे आप रिप्रेजेंट कर पाएंगे। क्लियर टू एवरीवन? तो ये बात है। अब लेटेस्ट अपडेट की बात करता हूं। Pratap Singh Rane gets the life time status of a cabinet minister. This is the most important point for us because आप जान सकते हैं कि maximum number of a time Goa की हिस्ट्री में सबसे अधिक बार एमएलए बनने वाले इकलौते आदमी हैं। क्या कौन है भाई? आपके सामने इमेजेस भी है इनकी और उनका नाम है प्रताप सिंह राणे। सबसे हाईएस्ट रिकॉर्ड, रिकॉर्ड धारी हैं ये एमएलए बनने में गोवा के। अब अगर हम बात करते हैं प्रताप सिंह राणे के बारे में तो कुछ बेसिक चीजें जो कि निकल करके आती हैं प्रताप सिंह राणे के बारे में वो देख लेते हैं। गोवा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेसी नेता, इट मींस ये फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। कहां के? गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। क्लियर है बातें? और आप जानते हैं कि गोवा सबसे लास्ट में इंडिपेंडेंट होने वाला स्टेट है भारत का 1961 में। क्लियर हो गई बातें? तो ये यहां पे एक बात और याद रखिएगा, ब्रिटिशर्स को सबको ही जानते हैं, ब्रिटिशर्स, और फिर देखिए ब्रिटिशर्स 1947 में इंडिया छोड़ करके चले गए, उसके सात साल बाद फ्रेंच 1954 में, उसमें सेवन ईयर एड ऑन करेंगे तो पुर्तगीज यानी कि 1961 में। कॉन्स्टिट्यूशनली हम पूर्णतः गोवा को अपने 1962 में भारत में मिला पाए।
उन्हें यह दर्जा गोवा सरकार द्वारा उनके राज्य में विधायक के रूप में 50 वर्षों से अधिक की सेवा के सम्मान दिया गया। How much for a year he serve at the MLA in the Goa government, state government for over the 50 years. आपको बता दें, आपको जानकर के यह आश्चर्य भी होगा कि आपको बता दें कि गोवा राज्य मंत्रिपरिषद में आजीवन कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त करने वाले ये पहले विधायक हैं, first MLA of Goa. Clear. अब प्रताप सिंह राणे के बारे में कुछ इनकी लाइफ के बारे में देख लेते हैं। प्रताप सिंह राणे वो कांग्रेस के एक दिग्गज नेता हैं और गोवा विधानसभा में 11 बार, how many times they are elected as the MLA of Goa? 11 times. Clear to everyone. 87 वर्षीय राणे के गोवा के सबसे लंबे समय, मतलब 16 वर्ष तक मुख्यमंत्री बनने वाले भी रहे। ये, ये भी अपने आप में एक रिकॉर्ड है, ये भी अपने आप में। दूसरा रिकॉर्ड, वो गोवा विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष और स्पीकर के पद पर भी अपनी सेवाएं दे चुके हैं। ऐसा मतलब ऐसा है एज सच, और लाइफ टाइम पाने वाले तो पहले। करंट में कहां से रिप्रेजेंटेशन है इनका एज ए एमएलए? वर्तमान में कांग्रेसी विधायक के रूप में पोरीम विधानसभा, गोवा के अंतर्गत एक, एक क्षेत्र आता है पोरीम विधानसभा, तो वहां को ये रिप्रेजेंट करते हैं अभी करंट में। और आप जानते हैं कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 164 क्या कहता है, राज्यों में मुख्यमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद से संबंधित है। और आप जानते हैं कि तीन प्रकार के मंत्रियों के बारे में जानते होंगे आप, कैबिनेट मंत्री होते हैं, राज्य मंत्री होते हैं और उपमंत्री। अब यहां पे आपको बता देना चाहूंगा मैं, some states we have find out, हमारे पास कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पे बाइकैमरल सिस्टम है, द्विसदनीय व्यवस्था है। और उन राज्यों की अगर आप बात करेंगे, द्विसदनीय व्यवस्थाओं की बात करते हैं, तो द्विसदनीय व्यवस्थाओं में आप देख पाएंगे कि जहां पे बाइकैमरल सिस्टम है वो याद करने का तरीका क्या है, कुंभ जाट। और यहां पे इसको क्रॉस आउट कर दीजिए, K for Karnataka, U for Uttar Pradesh, M for Maharashtra, B for Bihar, A for Andhra Pradesh, T for Telangana. These are the six states having a bicameral system, यानी कि द्विसदनीय व्यवस्था है। दूसरी चीज याद रखिएगा, किसी भी राज्य की विधानसभा में अधिकतम एमएलए कितने हो सकते हैं? आप जानते हैं कि अगर हम बात करेंगे विधानसभा की तो किसी भी राज्य में कितने अधिकतम हो सकते हैं। आप वर्तमान में ये जान ले 28 स्टेट्स हैं आपके पास, और कितने यूटीज हैं बेटा, 8 यूटीज हैं। क्लियर टू एवरीवन यहां पे। और आप जानते हैं कि 5 राज्यों में वर्तमान समय में, वर्तमान समय में क्या चुनाव की डेट्स भी अभी रिसेंट में, आज ही की डेट की अगर मैं बात करूं तो वो आ चुकी हैं, क्लियर हो चुका है कि भाई उत्तर प्रदेश में किन किन चरणों में मतदान होंगे और 10 मार्च को रिजल्ट भी आएगा। तो यहां की नंबर ऑफ सीट्स भी इंपॉर्टेंट है और आपको पता होनी चाहिए कि किस राज्य में कितनी विधानसभा की सीटें हैं। अब आप जान लें कि कित-, विधानसभा सदस्यों की संख्या अधिकतम किसी राज्य में कितनी हो सकती है, आपको बता दें 500। कितनी हो सकती है? 500। और न्यूनतम कितनी बताई गई है? 60।
क्लियर हो गई बातें। मैक्सिमम 500 और न्यूनतम 60। मैक्सिमम किस राज्य में विधानसभा की सीटें हैं? 403 उत्तर प्रदेश में। और यहां पे 80 सीटें जो है वो लोकसभा की भी हैं, तो इस नंबर पे भी हाईएस्ट है। और विधान बात करेंगे आप दूसरे नंबर पे विधानसभा के अलावा अगर विधान परिषद की बात करेंगे तो यहाँ पे 100 सीटें हैं, ठीक है। लोकसभा में 80 सीटें हैं उत्तर प्रदेश के लिए, 403 विधानसभा में सीटें हैं। क्लियर हो गई बातें यहां पर। तो हाईएस्ट है ईच एंड एवरी मैटर में, रिप्रेजेंटेशन के मामले में, चाहे वो राज्यों की विधानसभा से संबंधित हो, चाहे लोकसभा से संबंधित हो, चाहे विधान परिषद से संबंधित हो। यहां पे बातें क्लियर है बेटा, यहां पे each and every point clear होगा, आई होप आपको समझता हूं। चलिए आगे की बात अगर करता हूं मैं, तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन थी और ये आपको पता भी होना चाहिए। दूसरी चीज आपको बता दें कि यहां पर हम राज्यों की बात कर रहे हैं, रिप्रेजेंटेशन को बात कर रहे हैं, प्रताप सिंह राणे को लेकर के बात कर रहे हैं, तो आगे मैटर ये निकल करके आता है कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं कि जो आपको we we have to aware about this one. किस तरीके की कि भाई कितनी सीटें। अब जैसे एक छोटा सा क्वेश्चन, अभी लोकसभा की सीट्स, लोकसभा की सीट्स और स्टेट वाइज अगर आप देखेंगे तो उसमें भी आपको कुछ राज्यों का तो याद होना चाहिए, कुछ राज्यों का यार 28 राज्य और 8 के यूनियन टेरिटरीज का याद होना चाहिए, ठीक है। चलो अगर हम बात करते हैं तो 80 सीट कहां पे है? उत्तर प्रदेश में है नंबर एक पे। दूसरे नंबर पे कौन सा राज्य आता है? 48 महाराष्ट्र। और तीसरे नंबर पे कौन सा आता है? तीसरे नंबर पे अगर मैं बात करूंगा तो 41 वेस्ट बंगाल। और इसके बाद अगर आप बात करेंगे तो हमारे पास how many seats we have come, 40 seats for Bihar. और इसके बाद अगर आप बात करेंगे तो 39 सीट्स फॉर तमिलनाडु। किस राज्य में? तमिलनाडु में। और फिर इसके बाद अगर आप बात करेंगे तो 29 seats from which state? 29 for Madhya Pradesh. Clear हो गई बातें। 28 सीट्स फॉर वेयर? कर्नाटका। कहां के लिए बेटा? कर्नाटका के लिए। This many more states having a such type. तो ये टॉप वाला अगर याद रहेगा तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में अच्छा कर जाओगे आप। यूटीज की बात करता हूं तो highest number of seats in UTs having NCT of a Delhi. Delhi के पास सबसे ज्यादा लोकसभा की सीटें हैं, कितनी है बेटा? 7। दिल्ली के बाद अब बात करते हैं तो जम्मू एंड कश्मीर, पहले 6 सीटें थी, अब वर्तमान में कितनी हो गई हैं? 5। और उसके साथ लद्दाख के पास 1 सीटें हैं लोकसभा के। क्लियर हो गई बातें यहां तक सारी चीजें। दूसरे नंबर पे अगर मैं बात करूंगा तो जो स्टेट आता है जिसके पास 2 सीटें हैं एज अ यूटी लोकसभा की, वो 2 स्टेट दोनों मर्ज हुए हैं, दादर नगर हवेली और दमन और दीव। तो इन दोनों के पास लोकसभा की सीटें कितनी हैं? 2 हैं सीटें। ठीक है, क्लियर हो गई बातें, क्या करना। Okay, now we have to move on further. अगर हम बात करते हैं आगे की ओर तो आगे यहां पे देख पा रहे होंगे बहुत सारी चीजें इसके बारे में हमने डिस्कस कर दी, तो ये है। अब आइए बात करते हैं बर्थ एनिवर्सरी ऑफ रानी वेलु।
अब यहां पे अगर आप देख पाएंगे तो देख सकते हैं आज यानी थर्ड ऑफ जनवरी, मतलब मैं किसकी बात कर रहा हूं आज, यानी कि अगर हम बात करते हैं तो किसकी बात करना है बेटा, थर्ड ऑफ जनवरी को महारानी वेलु नचियार की जयंती मनाई जाती है। वह भारत में ब्रिटिश और औपनिवेशिक सत्ता के खिलाफ लड़ने वाली रानी थी। जैसे आपसे यहीं से क्वेश्चन पूछा जाए, who is the mother of Indian revolution, भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है बेटा? मैडम भीकाजी कामा। याद रखिएगा, madam Bhikaji Cama. Clear, mother of Indian revolution, भारतीय क्रांति की जननी। अब आगे इनके बारे में अगर कुछ जानना चाहते हैं तो आप जान सकते हैं, रानी वेलु नचियार का जन्म 1730 में हुआ था। वह रामनाथपुरम राज्य की राजकुमारी थी। अब आइए आगे अगर बात करते हैं तो इनका इंटरेस्ट क्या था? ये fond of, she was very fond of किसकी भाई? ये तीरंदाजी और युद्धक हथियारों के लिए प्रशिक्षित किया गया था। इन्हें अनेक भाषाओं की विद्वान थी और उन्हें फ्रेंच, अंग्रेजी, उर्दू जैसी भाषाओं में प्रवीणता हासिल थी। ये मैं बात कर रहा हूं एटीन्थ सेंचुरी की, 1730 में इनका जन्म हुआ था और आप समझ सकते हैं कि मैं एटीन्थ सेंचुरी की अगर बात कर रहा हूं, उस समय अगर किसी महिला को इतनी नॉलेज थी तो आप समझ सकते हैं कि महिला अपने आप में अभूतपूर्व थी, उच्च कोटि की महिला थी। अब उनका विवाह शिवगंगई के राजा मुथु वधु गना थपेरिया उदय उदया थेवर के साथ हुआ था। किसके साथ भाई? लंबा नाम है, देख लीजिए आप, ठीक है। याद रखने वाली बात क्या है, 1780 में उन्होंने मरडू बंधुओं के राज्य के प्रशासन के करने की शक्तियां प्रदान की थी। अच्छा, इन, इनको यहां पे हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इन्होंने स्टेप अप लिया था किसके अगेंस्ट में, ईस्ट इंडिया के अगेंस्ट में। तो आप समझ सकते हैं कि इनकी वैल्यू किस आ, लिए हम यहां पे why we are discussing here. अब अगर हम बात करते हैं पढ़े भारत कैंपेन लॉन्च, भाई स्वर्ण सर्व शिक्षा अभियान आप नाम सुने होंगे। पढ़े भारत अभियान क्या है कि भाई बेसिक लेवल पे, इनिशियल लेवल पे कैसे how to promote the education system of India, तो उसके बारे में यहाँ पे है पढ़े भारत कैंपेन लॉन्च किया गया। और आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे बहुत सारी चीजें पढ़े भारत के बारे में। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन है, शिक्षा मंत्री कौन है बेटा, कौन है? धर्मेंद्र प्रधान ने पढ़े भारत अभियान की शुरुआत की है। यह अभियान 100 दिनों में यानी 14 सप्ताह के लिए आयोजित किया गया। For how many days, for how many weeks, 100 दिनों में यानी कि 14 सप्ताह के लिए आयोजित किया गया है। और 1 जनवरी 2022 से शुरू होने वाला अभियान 10 अप्रैल 2022 को समाप्त होगा। This is the most important for exam point of view. Exam point of view से क्या इंपॉर्टेंट है बेटा, ये डेट्स इंपॉर्टेंट है। क्लियर हो गई। और Current Affairs में dates and the place of incident, this is the most important. यह अभियान छात्रों के सीखने के स्तर में सुधार की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। इस अभियान का शुभारंभ राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के ध्यान में रख करके किया गया है और इस अभियान में बाल वाटिका से लेकर कक्षा आठ तक के पढ़ने वाले बच्चे शामिल होंगे। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर सभी हितधारकों जैसे बच्चों, शिक्षकों, शैक्षिक प्रशासकों आदि की भागीदारी को सुनिश्चित करना है। ठीक है, फिर इसके बाद आयु के अनुसार गतिविधियों को साप्ताहिक कैलेंडर के साथ रीडिंग अभियान में संबंधी व्यापक निर्देश भी जारी किए गए हैं। How to promote the education system, education मतलब किस तरीके से एजुकेशन को प्रमोट किया जाए और शिक्षा के स्तर को, गुणवत्ता को भारत में बढ़ाई जाए, उसके लिए एक प्रयास किया गया भारत सरकार के द्वारा, इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा। अब आइए आगे की बात करता हूं। तो latest update, first UT to have a district good governance index. कौन सा ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जिसे गुड गवर्नेंस का अवार्ड मिला है, आइए उसको देख लेते हैं। अगर हम बात करते हैं यहां पे तो हमारे पास जो पॉइंट्स निकल करके आता है, केंद्र सरकार जल्द ही जम्मू कश्मीर के लिए जिला सुशासन सूचकांक डिस्ट्रिक्ट गुड गवर्नेंस इंडेक्स की स्थापना करेगी। This is the most important. और देखिए राज्य स्तर पे अगर किसी राज्य को प्रमोट करना है तो भाई कहीं ना कहीं उसके साथ कोऑपरेशन की भावना रखनी होगी। और जैसा कि आप देखते हैं आए दिन विवाद रहता है central state relations. In the which part of Indian constitution centre state relation were described? 11th part of the constitution centre and state relations were described. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। और सरकारिया कमीशन आप पढ़े भी होंगे ना, पंछी कमीशन, ये सब these are the most important commission which are related to the central and state relations. These are the described under the 11th part of the constitution. इसका निर्माण केंद्र शासित प्रदेशों के सरकार के सहयोग से प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायतों के विभाग द्वारा किया जाएगा। इसके बाद जम्मू कश्मीर जिला सुशासन सूचकांक वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बन जाएगा। It means first UT that have got the good governance index that will be the, if we talking about the Jammu and Kashmir. और आप जान ले हैं जम्मू कश्मीर की बात चली रही तो 31 अक्टूबर 2019 को Jammu and Kashmir, Jammu and Kashmir and with a Ladakh, two new UTs were added the Indian constitution. दो नए केंद्र शासित प्रदेशों का जन्म हुआ 31 अक्टूबर 2019 से। और आप जैसा कि जानते हैं कि यहाँ पे 370 और 35 आर्टिकल को अबॉलिश्ड कर दिया गया, यानी कि अब एक देश एक विधान की परंपरा को हम इंट्रोड्यूस कर पाए हैं पूरे भारत में, ठीक है, जैसा कि पहले नहीं था। वर्तमान में अगर आप बात करेंगे तो जम्मू कश्मीर के पास स्टेट लेजिस्लेचर है, यानी कि विधानसभा होगी, जबकि लद्दाख के पास विदाउट स्टेट लेजिस्लेचर, यानी कि उसकी खुद की अपनी विधानसभा नहीं है, ठीक है। चल, और आप लद्दाख की बात कर रहे हैं तो यहां पे हेमिस नेशनल पार्क पाया जाता है, जो कि किसके लिए पॉपुलर है भैया, मस्क डियर के लिए पॉपुलर है, यानी कि कस्तूरी मृग के लिए। Now we are moving to next part, next segment. इस सूचकांक और जिलों की रैंक की गणना के लिए अट्ठावन संकेतकों पर प्रदर्शन का मूल्यांकन किया जाए। What are the value valuable things, किस बेसिस पे अट्ठावन इंडिकेटर्स के आधार पे मूल्यांकन किया जाएगा, वो डिफरेंट स्टेट डिफरेंट थिंग्स पे बेस्ड होंगे। चलिए आगे बात करते हैं।
तो इससे जम्मू कश्मीर में पारदर्शिता, जवाबदेही और नागरिकों की भागीदारी बढ़ेगी। To promote the citizens participation in the state government, इसको प्रमोट करना बेसिकली कह सकते हैं आप। यह जिला सूचकांक 25 दिसंबर 2021 को uh, सुशासन 2021 पर आधारित है। याद रखिएगा, दो यह ज्ञातव्य हो कि यह जिला सूचकांक 25 दिसंबर 2021 को लॉन्च सुशासन सूचकांक 2021 पर आधारित है। क्लियर है? जैसा कि सुशासन दिवस मनाते हैं हम लोग 25 दिसंबर को। चल now we are moving to the, अगर हम बात करते हैं तो बेसिकली अगर हम बात करते हैं तो we had finished our target. बहुत सारा Current Affairs का मतलब आज आज मैं आ रहा हूं, अभी यहाँ पे वीडियो शूट कर रहा हूं, तो हो सकता है कोई घटना हो गई हो। बहुत सारी लेटेस्ट आपके सामने continuously back to back week wise लेकर के आऊंगा और इसी तरीके से Major Kalshi परिवार के साथ जुड़े रहें। कैसा लगा आपको जरूर बताएं। तब तक के लिए thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
आपकी बेस्ट फ्रेंड किताबें होती हैं जो आपका करियर बनाती हैं और आपके ड्रीम्स को पूरा करती हैं। इसलिए Major Kalshi Classes लेकर आया है रक्षा क्षेत्र की सभी परीक्षाओं की संपूर्ण तैयारी के लिए एमकेसी पब्लिकेशन की तरफ से Best Study Material, जो कि सेना द्वारा प्रेस्क्राइब्ड लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित हैं, जिसमें आपको मिलेगा आसान भाषा में explanation, chapter wise question paper और ढेर सारे क्वेश्चन के कलेक्शंस, ढेर सारे शॉर्टकट और ट्रिक के साथ साथ क्वेश्चन को इजी, मीडियम और हार्ड लेवल में बांटा गया है। लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन को चैप्टर और टॉपिक वाइज मेंशन किया गया है, जो कि आपके हंड्रेड परसेंट सफलता को सुनिश्चित करेंगे। तो देर किस बात की, तो आज ही ऑर्डर कीजिए अपनी Defence Preparation की बुक D L P dot Major Kalshi Classes dot com से और कॉल कीजिए nine six nine six double three double zero double three one.